एक तो वह रॉकेट के स्पीड बहुत जाता होती है, आक्सिडाइजर है वो साहत में लेके चलता है, और एरप्लेंग सिर्फ हवा में ही उड़ सकती है, इस्पेस में नहीं जा सकती है, क्योंकि बाहर हवा ही नहीं है तो उसका जो इंदन होगा, उसका तॉमने कैसे होगा है, आफेस पीज़ी से अग्याइच लेगा उतनी थेज़ी से रॉकेट जाएगा जायेगा निक्स ये कुछ रॉकेट की पार्ट है, इसमें बताने की रूप ने, ये स्रक्च्चर है, जैसे हमारी बौड़ी है, हमारे बौड़ी में हट्डिया तो वह एक प्लस से स्रक्चर हम पहुँ सारे भाग होते हैं, structure हो गया, avionics, control, navigation, telemetry and tidal, next. rocket भी कही तरह के होते हैं, एक होता है, solid, उसमें कही तरह के propylent होते हैं, उसमें कही तरह के propylent होते हैं, solid propylent होते हैं, liquid propylent, solid propylent में जैसे आपने घर पे बटाके लेखे होंगे,